राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मंगलवार 19 नवंबर को श्री काल भैरव अष्टमी है, जिसे भैरव जी की उत्पत्ति श्री भैरव जी की जयंती के नाम से भी जाना जाता है। पुराणों के अनुसार मास शीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को काल भैरव अष्टमी का पर्व मनाया जाता है। माना जाता है कि इस दिन भगवान शिव ने काल भैरव के रूप में अवतार लिया था। भैरव जी को तंत्र मंत्र का देवता माना जाता है। तंत्र शास्त्र के अनुसार भैरव जी की कृपा के बिना तंत्र साधना पूरी नहीं होती। माना जाता है कि भगवान काल भैरव के बावन स्वरूप हैं, जिस पर काल भैरव जी की कृपा हो जाती है, उसे सभी कष्टों और संकटों से, ऋणों से मुक्ति मिल जाती है। इसके साथ ही व्यक्ति को सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और परेशानियों का नाश होता है। भगवान काल भैरव की साधना करने वाले भक्तों को कभी भी किसी प्रकार की ऊपरी बाधा, भूत प्रेत, जादू टोने आदि का खतरा नहीं रहता और किसी भी बुरी नकारात्मक शक्ति का उन पर कोई प्रभाव नहीं होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको भगवान काल भैरव को प्रसन्न करने के बहुत ही सरल और अचूक उपाय बताने जा रहे हैं, जिन्हें अगर आप काल भैरव अष्टमी पर करेंगे तो आपको आश्चर्यजनक लाभ देखने को मिलेंगे। भगवान काल भैरव को प्रसन्न करने के लिए काल भैरव अष्टमी के दिन भगवान की प्रतिमा के आगे सरसों के तेल का दीपक जलाएं और श्री काल भैरवाष्टक का पाठ करें। मनोकामना पूर्ण होने तक प्रतिदिन इस उपाय को भक्ति भाव के साथ करें। काल भैरव अष्टमी के दिन उड़द की दाल के पकौड़े बनाएं। यह पकौड़े आपको सरसों के तेल में बनाने हैं। रात भर उन्हें रखने के बाद सुबह बिना किसी के टोके घर से निकले रास्ते में जो पहला कुत्ता दिखाई दे उसे खाने को पकौड़े दे दें। ध्यान रखें कि पकौड़े खिलाने के बाद कुत्ते को पलटकर ना देखें। इस उपाय को काल भैरव जयंती पर करने से सभी प्रकार की आर्थिक समस्याएं दूर हो जाती हैं। काल भैरव अष्टमी के दिन की शहर के किसी भी ऐसे काल भैरव मंदिर में जाएं जहां पर लोग कम जाते हैं। वहां जाकर सिंदूर तेल मिलाकर भगवान काल भैरव पर चढ़ाएं। इससे आपको भगवान काल भैरव की प्रसन्नता प्राप्त होगी और सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। काल भैरव अष्टमी के दिन सरसों के तेल में पापड़, पकौड़े, पुए, पकवान आदि बनाकर उन्हें ले जाकर भगवान काल भैरव को भोग लगाएं।
और इसके बाद इस थाल को ले जाकर गरीबों में बांट दें। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और शांति का वातावरण बना रहता है। काल भैरव अष्टमी के दिन स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर साफ गुथा हुआ आटा ले लें, उससे एक रोटी बनाएं। रोटी बनाकर उसे एक साफ प्लेट में रखें और अपनी तर्जनी और मध्यमा उंगली में थोड़ा सा सरसों का तेल लगाएं और रोटी के ऊपर लाइन खींचें। इसके बाद रोटी वाली प्लेट को अपने हाथ में ले लें और भगवान गणेश जी का नाम लेकर भगवान शिव जी का नाम लें। उसके बाद भगवान काल भैरव से हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि भगवान हमें सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति दिलाएं। हम पर जो भी भूत व्याधा परेशानी बुरी नजर हो उसे दूर करें। इसके बाद दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़े हो जाएं और इस रोटी को लेकर अपने सिर पर से घड़ी की दिशा में सात बार घुमाएं। अब इस रोटी को ले जाकर काले रंग के कुत्तों को खिला दें। अगर काले रंग का कुत्ता ना हो तो किसी भी कुत्ते को खिला दें। अगर कुत्ते ने रोटी खा ली तो इसका मतलब आपको भैरव बाबा का आशीर्वाद मिल गया है और आपको सभी कष्टों संकटों से मुक्ति मिल जाएगी। अगर कुत्ता ऐसा ना करे, रोटी सूंघकर आगे बढ़ जाए तो यह उपाय आप रोज करें जब तक कि कुत्ता रोटी ना खा ले। यह उपाय काल भैरव अष्टमी पर करने से आपको भगवान काल भैरव की कृपा आशीर्वाद प्राप्त होगी। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.